नमस्कार, new corbett samachar में आपका स्वागत है। आइए देखिए आज की ताज़ा खबर। रामनगर वन प्रभाग तराई पश्चिमी ने अवैध आरा मशीनों पर कार्रवाई करते हुए दो आरा मशीनों को सील करने के साथ ही अवैध आरा मशीन संचालित कंपाउंड को भी किया सील। बता दें कि रामनगर वन प्रभाग तराई पश्चिमी के काशीपुर रेंज में वन विभाग को लगातार अवैध आरामसीनों के संचालित होने की सूचना प्राप्त हो रही थी, जिस पर देर रात कार्रवाई करते हुए तराई पश्चिमी की संयुक्त टीम ने दो आरामसीनों को सील करने के साथ ही संचालित एरिया को भी सील करने की कार्रवाई की है। वही जानकारी देते हुए कि रामनगर वन प्रभाग तराई पश्चिमी के अंतर्गत पड़ने वाले काशीपुर रेंज के अलीखा मोहल्ले में अवैध तरीके से आरा मशीनों का संचालन किया जा रहा है, जिनमें अवैध जंगल से आए माल का व खान से आए माल का स्वरूप परिवर्तन कर बाजार में बेचा जा रहा है, जिसमें जो कट लगे हैं, आरा मशीनें लगी है, सारी अवैध है, जिनका अवैध तरीके से संचालित किया जा रहा है। जिसके बाद हमारे द्वारा काशीपुर रेंज के अलीखा मोहल्ले में देर शाम छापेमारी की कार्रवाई की गई, जिसमें अवैध रूप से संचालित दो आरा मशीनों को सील किया गया। साथ ही उन्होंने बताया कि आरा मशीन जहां से संचालित हो रही थी उसके कंपाउंड को भी मशीनों के साथ ही सील करने की कार्रवाई की गई है। उन्होंने कहा कि उस क्षेत्र की संपूर्ण जांच की जाएगी। साथ ही आरामसीनों को अवैध तरीके से संचालित करने वालों के खिलाफ भारतीय वन अधिनियम एवं आरा मशीन नियमावली उल्लंघन की धाराओं में केस दर्ज किया जा चुका है और आगे इसमें कार्रवाई की जा रही है। आप लगातार देखते रहिए new corbett samachar. काशीपुर से new corbett samachar के लिए रोशनी पांडेय की यह विशेष रिपोर्ट। चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
कल दोपहर हमें सूचना मिली थी कि काशीपुर के अंतर्गत अली खां मोहल्ले के अंदर अवैध रूप से आरा मशीनों का संचालन किया जा रहा है, जहां पर जंगल से आए माल का और खाम के माल का स्वरूप परिवर्तन कर उसको बाजार में बेचा जाता है और वहां पे जो कटर लगे हैं, जो आरा मशीनें लगी हैं, वो अवैध रूप से संचालित हो रही हैं। तो मेरे द्वारा त्वरित रूप से कार्रवाई करते हुए प्रभागीय वनाधिकारी के निर्देश के अनुसार टीमों का गठन करके वहां पे छापेमारी की और वहां पे त्वरित प्रभाव से दो आरा मशीनों को सीज किया गया है, जिसमें से ये पाया गया कि वहां पर अवैध रूप से जो है कटर चलाते हुए जो पेड़ों का स्वरूप परिवर्तन किया जा रहा है, लॉक्स का स्वरूप परिवर्तन किया जा रहा है और पूरा कारोबार अवैध रूप से संचालित किया जा रहा है। उस क्षेत्र की संपूर्ण जांच की जाएगी और जो लोग हैं जो जो संचालन करता है उनके विरुद्ध भारतीय वन अधिनियम और आरा मशीन नियमावली के उल्लंघन की धाराओं में केस दर्ज किया जा चुका है और आगे इसमें त्वरित प्रभाव से लीगल कार्रवाई की जाएगी।